नमस्कार दोस्तों, आज हम छत्रपति शिवाजी महाराज के बारे में जानकारी हासिल कर रहे हैं। हम देखते हैं कि मध्ययुगीन इतिहास में छत्रपति शिवाजी महाराज का नाम बड़े ही आदर के साथ पूरे विश्व में लिया जाता है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम जान लेंगे कि ऐसी कौन सी खूबियां थी शिवाजी महाराज में जिस कारण से उनको आदर्श शासक कहा जाता है। तो आइए चलते हैं, जान लेते हैं शिवाजी महाराज के बारे में, उनके व्यक्तित्व के बारे में कुछ पहलुओं को। जैसे कि हम जानते हैं, स्वराज्य की स्थापना होने से पूर्व महाराष्ट्र पर आदिलशाही, सिद्दी, पुर्तगाली और मुगल सत्ताओं का प्रभाव था। शिवाजी महाराज ने इन सत्ताओं के विरुद्ध संघर्ष किया। सभी प्रतिकूल परिस्थितियों का उन्होंने सामना किया और स्वतंत्र तथा प्रभुत्व संपन्न स्वराज्य की स्थापना की। उन्होंने स्वराज के प्रशासन को व्यवस्थित रूप दिया और स्वराज्य को सुराज्य में परिवर्तित किया। शिवाजी महाराज ने अपनी वीरता और कार्य से नई व्यवस्था का ही निर्माण किया। स्वराज्य की स्थापना करने के कार्य में संघर्ष करते हुए उन्होंने स्वयं कई बार खतरे उठाए। अफजल खान से मिलने जाने की घटना हो अथवा पन्हालागढ़ का घेरा, शाइस्ता खान पर किया गया धावा हो अथवा आगरा से छुटकर आना, ये सभी घटनाएं खतरों से परिपूर्ण थी। शिवाजी महाराज ने इन सभी घटनाओं पर सफलतापूर्वक विजय पाई और इनमें से वे सकुशल निकल आए। शिवाजी महाराज पर प्राण निछावर करने वाले साथी सहयोगी थे, इसलिए वे स्वराज्य का निर्माण कर सके। सबसे पहले जो उनमें विशेषता थी वह थी संगठन कौशल। शिवाजी महाराज ने स्वराज्य अभियान के लिए अपने आसपास के लोगों को प्रेरित किया। उनके पास विलक्षण संगठन कौशल था। इसी कौशल के बल पर उन्होंने वीर और प्राण निछावर करने वाले लोगों को इकट्ठा किया। स्वराज्य के अभियान में उनके इन्हीं सहयोगियों ने अपने प्राणों की परवाह न करते अपने कर्तव्यों का निर्वाह किया। अफजल खान के साथ हुई भेंट की घटना में अति विकट क्षण में बंडा सईद को मौत के घाट उतारने वाले जीवा महाले, पन्हालागढ़ का घेरा तोड़कर जाते समय शिवाजी महाराज की भूमिका निभाने वाले शिवा काशिद, विशालगढ़ की ओर बढ़ते जा रहे शिवाजी महाराज का पीछा करने वाले शत्रु का रास्ता रोकने वाले बाजी प्रभु देशपांडे, पुरंदर किले के लिए युद्ध करने वाले मुरारबाजी देशपांडे, सिंहगढ़ को जीतने के लिए वीर गति को प्राप्त होने वाले तानाजी मालुसरे, आगरा से छूटकर निकल आने की घटना में बहुत खतरा उठाने वाले हिरोजी फरजंद और मदारी मेहतर आदि अनेक लोगों के उदाहरण स्वराज्य निर्माण के अभियान में पाए जाते हैं। शिवाजी महाराज अपने सहयोगियों का बहुत ध्यान रखते थे। जैसे स्वराज्य स्थापना के कार्य में कान्होजी जेधे उनके साथ आरंभिक समय से थे। वृद्धावस्था में वे बीमार हुए। उस समय शिवाजी महाराज ने उनसे कहा, उपचार करवाने में किसी भी प्रकार की लापरवाही न करें। अगली जो शिवाजी महाराज की विशेषता थी वह थी प्रजा के प्रति जागरूकता।
स्वराज्य स्थापना के कार्य में शिवाजी महाराज का शत्रुओं के साथ संघर्ष चल रहा था। शत्रुओं के आक्रमणों से प्रजा त्रस्त हो जाती थी। उस समय वे अपनी प्रजा का अधिकाधिक ध्यान रखने का प्रयास करते। शाइस्ता खान पर धावा बोलते समय उन्होंने रोहित घाटी के देशमुख को प्रजा के प्रति अपने कर्तव्य पूर्ण करने हेतु चेतावनी दी थी। उन्होंने देशमुख से कहा कि वह गांव-गांव घूमकर लोगों को घाट के नीचे सुरक्षित स्थान पर जाने के लिए कहें। उन्होंने कड़े शब्दों में कहा कि इस कार्य में एक क्षण की भी देरी नहीं होनी चाहिए। आगे वे यह भी चेतावनी देते हैं, यदि प्रजा का ध्यान रखा नहीं गया तो मुगल सेना आएगी, लोगों को बंदी बनाएगी और वह पाप तुम्हारे सिर पर होगा। शिवाजी महाराज इस बात का भी ध्यान रखते थे कि उनके सैनिकों से प्रजा को कोई कष्ट न पहुंचे। अगली विशेषता थी सेना विषयक नीति। शिवाजी महाराज की सेना में कठोर अनुशासन था। वे इस बात का ध्यान रखते थे कि सैनिकों को निश्चित समय पर वेतन मिले। उन्होंने सैनिकों को नकद वेतन देने का प्रबंध किया। मध्यकालीन भारत में अनेक राज्य शासनों और अन्य क्षेत्रों में सैनिकों को नकद वेतन के बदले जागीर देने की पद्धति थी। शिवाजी महाराज ने इस पद्धति को रद्द कर दिया। जब शत्रु प्रदेश में उनके अभियान चलाए जाते तो सेना को चेतावनी दी जाती कि इस अभियान में उन्हें जो कुछ मिलेगा वह सरकारी कोष में जमा करे। अभियान में वीरता और पराक्रम दिखाने वाले सैनिकों को सम्मानित किया जाता। युद्ध में जो सैनिक वीरगति प्राप्त करते उनके परिवार के भरण पोषण का वे ध्यान रखते। युद्ध में शरण आए हुए शत्रु सैनिकों अथवा बंदी सैनिकों के साथ सद्व्यवहार करते। देखिए कि किस प्रकार से शिवाजी महाराज रैयत की रक्षा करते थे, उनका ख्याल रखते थे। फसल की बुआई, सिंचाई और फसल के पकने की अवधि में यदि युद्ध शुरू हो जाता है तो किसान की दुरावस्था का वारा पारा नहीं रह जाता। बुआई के काम में सैनिकों की गतिविधियां आड़े आ ही जाती। सैनिक कई बार खड़ी फसल भी काट ले जाते अथवा नष्ट कर देते, किसानों के मकान लूटते। शिवाजी महाराज ने अपने अधिकारियों को आदेश दे रखा था कि वे अपने सैनिकों को ऐसी हरकतों से दूर रखें। इस संदर्भ में ईस्वी सन 1674 में छत्रपति शिवाजी महाराज का अपने सेना अधिकारियों को उद्देश्य कर लिखा पत्र बहुत महत्व रखता है। शिवाजी महाराज ने सेना के अनुशासन के विषय में कितनी सूक्ष्मता से विचार किया था, इसकी कल्पना इन वाक्यों से हो जाती है। देखिए शिवाजी महाराज के बोल, यदि प्रजा को कष्ट पहुंचाने लगोगे तो इस स्थिति में लोग कहां जाएंगे? कोई किसान का अनाज हठात ले आएगा तो कोई रोटी छीन ले आएगा, कोई घास फूस तो कोई साग सब्जी ले जाएगा। ऐसा होने लगा तो जो किसान अपने प्राणों के भय से किसी तरह रहते हैं वे भी घर छोड़कर जाने लगेंगे। अनगिनत लोगों पर भूखों मरने की नौबत आएगी। यह तो वही होगा कि लूटने आए थे मुगल और उससे अधिक तुमने उन्हें ही लूटा, ऐसा शाप मिलेगा।
अगला गुण जो है शिवाजी महाराज में वह है सहिष्णु आचरण। शिवाजी महाराज को आदिल शाह, मुगल और सिद्दी जैसे शत्रुओं से संघर्ष करना पड़ा। ये इस्लामी सत्ताएँ थी। उनके साथ युद्ध करते समय शिवाजी महाराज ने स्वराज्य में रहने वाले मुस्लिमों को अपना प्रजाजन माना। अफजल खान से भेंट करते समय उनके सैनिकों में सिद्दी इब्राहिम नाम का विश्वसनीय सेवक था। सिद्दी हिलाल शिवाजी महाराज की सेना का सरदार था और दौलत खान स्वराज्य की नौसेना का महत्वपूर्ण अधिकारी था। शिवाजी महाराज की धार्मिक नीति सहिष्णु थी। शत्रु के किसी प्रदेश को जीतने पर उस प्रदेश में मुस्लिम धार्मिक स्थानों को मिलने वाली सुविधाएँ वे वैसे ही जारी रखते। उनकी सहिष्णुतापूर्ण धार्मिक नीति के संबंध में इतिहासकार खाफी खान लिखते हैं, शिवाजी महाराज ने अपने सैनिकों के लिए कड़ा नियम बनाया था कि अभियान में किसी भी मस्जिद को क्षति नहीं पहुंचाएँगे। कुरान के प्रति हाथ लगने पर उसे श्रद्धा भाव से किसी मुस्लिम व्यक्ति को सौंप देंगे। इन घटनाओं से शिवाजी महाराज की सहिष्णु वृत्ति समझ में आती है कि शिवाजी महाराज की सेना में न केवल हिंदू थे बल्कि मुस्लिम भी थे और इन मुस्लिम सैनिकों ने, सेवकों ने शिवाजी महाराज की मदद की थी। तो सिद्दी इब्राहिम नाम के एक विश्वसनीय सेवक थे। जब वे शिवाजी महाराज अफजल खान से भेंट करने जा रहे थे उस समय वह शिवाजी महाराज के पक्ष में थे। दूसरे एक सरदार थे सिद्दी हिलाल, वे शिवाजी महाराज की सेना के सरदार थे। दौलत खान स्वराज्य की नौसेना के महत्वपूर्ण अधिकारी थे। तो इस प्रकार से शिवाजी महाराज ने सहिष्णुतापूर्ण धार्मिक नीति अपनाई और सभी के साथ समतापूर्ण व्यवहार किया। शिवाजी महाराज ने स्वराज्य के स्थापना के लिए जो प्रयास किए, उन प्रयासों का अपना अलग मूल्य है और वह मूल्य स्वतंत्रता का मूल्य है। इस मूल्य का उद्देश्य किसी अन्य सत्ता के प्रभुत्व को स्वीकार न करते हुए अपना स्वतंत्र और प्रभुता संपन्न अस्तित्व बनाए रखना है। विदेशी और अन्यायी सत्ताओं से संघर्ष करते हुए शिवाजी महाराज ने दूसरों को भी स्वतंत्रता की प्रेरणा दी। मुगलों की सेवा में रत छत्रसाल जब शिवाजी महाराज से मिलने आए तब उन्होंने उन्हें बुंदेलखंड में स्वतंत्र राज्य निर्माण करने की प्रेरणा दी। अगला बिंदु है किलों का महत्व जानना। शिवाजी महाराज ने किलों का महत्व जाना था और इसलिए उन्होंने कई किलों को जीता और किलों की सहायता से उन्होंने मुगलों को और अपने अन्य दुश्मनों को परास्त किया। अगर शिवाजी महाराज के पास किले न होते तो शायद उनको इतना बड़ा स्वराज्य स्थापन करना संभव न हो पाता, लेकिन उन्होंने किलों का महत्व जान लिया और अनेक किले बनवाए और अनेक किलों की मरम्मत भी उन्होंने की और ऐसे मजबूत किले बनाए और जिसके कारण दुश्मनों को वे किले जीतना इतना आसान न होता था। सह्याद्री पर्वतमाला पर ऐसे अनेक किले आपको दिखाई देंगे। इस प्रकार से शिवाजी महाराज ने किलों का महत्व पहचान लिया था और किलों के माध्यम से उन्होंने उनका उपयोग, किलों का उपयोग स्वराज्य के विकास के लिए, स्वराज्य की नींव मजबूत करने के लिए किया था। इतना ही नहीं, उन्होंने समंदर में किले बनाए थे और इन किलों के माध्यम से उन्होंने अंग्रेजों और पुर्तगालियों पर अपना वर्चस्व स्थापित किया था। इस प्रकार से सह्याद्री पर्वत पर शिवाजी महाराज ने बहुत सारे किले बनवाए और उनकी रक्षा की और उनको अधिक मजबूती प्राप्त कराने की कोशिश की। अगला जो महत्वपूर्ण बिंदु है वह है शिवाजी महाराज के कार्यों की महानता। शिवाजी महाराज ने अनेक शत्रुओं के साथ संघर्ष करते हुए स्वराज्य की स्थापना की। उनका यह कार्य उनके युग प्रवर्तकत्व को सिद्ध करता है। इस कार्य के अतिरिक्त उनके व्यक्तित्व में अन्य दूसरे अनेक सद्गुणों का कोष भी पाया जाता है। शिवाजी महाराज अत्यंत बुद्धिमान थे। उन्होंने अनेक विद्याएं आत्मसात की थी। उन्हें कई भाषाएं और लिपियां अवगत थीं। माता-पिता द्वारा किए गए स्वराज्य स्थापना और नैतिकता के संस्कार उनके मन की गहराई में जड़ जमाए हुए थे। उनके व्यक्तित्व में चरित्र और बल, शील और वीरता का सुंदर समन्वय हुआ था। उनमें नेतृत्व, प्रबंधन, दूरदर्शिता, राजनीतिक कूटता, नागरिक और सैनिकी प्रशासन से संबंधित नीति, सत्य और न्याय के प्रति निष्ठा, सभी के साथ समान व्यवहार करने की प्रवृत्ति, आगामी बातों का ढांचा बनाने का नियोजन, नियोजित बातों को पूर्ण करने का कौशल, संकट में अडिग रहते हुए ऊपर उठने का निश्चय, सदैव जागरूक रहने की सजगता आदि असंख्य गुण थे। स्त्रियों के साथ दुर्व्यवहार करने वाले को वे कठोर दंड देते। प्रजा के किसान, कारीगर, सैनिक, व्यापारी जैसे सभी वर्गों का वे ध्यान रखते। अपने धर्म के लोगों की भांति अन्य धर्मों के लोगों के प्रति भेदभाव न करते हुए उनका आदर करते थे। दूसरे धर्म में चले गए लोगों को पुनः अपने धर्म में स्वीकार करने का जिस समय में कड़ा विरोध किया जाता था, उस समय उन्होंने धर्मांतरित लोगों को अपने धर्म में लिया। समय पड़ने पर उनसे स्वयं का रिश्ता जोड़ा। धार्मिक कारणों से समुद्री यात्रा को विरोध किया जाता था। ऐसे समय उन्होंने सिंधुदुर्ग जैसे जलदुर्ग का निर्माण करवाया और नौसेना का गठन किया। इसका अर्थ यह होता है कि समुद्री मार्ग द्वारा होने वाले बाहरी आक्रमणों से वे परिचित थे और उसका उपाय भी उन्होंने सोच रखा था। इतना ही नहीं, अभी कुछ ऐसे साक्ष्य मिले हैं कि उनका व्यापार अरब और ईरान जैसे देशों के साथ हुआ करता था। तो देखिए कि इस प्रकार से उन्होंने व्यापार की तरफ भी ध्यान दिया था।
वे राज्याभिषेक करवाकर स्वराज्य के विधिवत नरेश बने। इस राज्याभिषेक के पश्चात उन्होंने धार्मिक दृष्टि से भिन्न विधि द्वारा दूसरा राज्याभिषेक करवाया। उनके ये सभी कार्य धार्मिक क्षेत्र में उनके द्वारा की गई क्रांतिकारिता को दर्शाते हैं। जब जब स्वराज पर प्राणघाती संकट आए, तब तब सहयोगियों के बदले अथवा उनके साथ स्वराज्य के लिए वे अपने प्राण अर्पित करने के लिए तत्पर रहते थे। परंतु उनकी महानता केवल ऐसे विकट संकटों का धैर्य और निर्भीकता से सामना करने तक सीमित नहीं थी, बल्कि वे नैतिकता और गुणवत्ता को स्वराज्य की आधारशिला बनाना चाहते थे। अतः महत्वपूर्ण बातों की तरह छोटी-छोटी बातों के बारे में भी उन्होंने संबंधित व्यक्तियों को आवश्यक वे उचित आदेश दे रखे थे। सैनिक किसान के खेत से सब्जी भी जबरदस्ती नहीं ले सकते। इस प्रकार का आदेश इस दृष्टि से आदर्श ही है। पेड़ काटने पर लगाए गए प्रतिबंध भी अपना महत्व दर्शाते हैं। किले का कूड़ा कचरा यहाँ वहां कहीं भी नहीं फेंकना चाहिए। उसे मकान के पिछवाड़े वाले बगीचे अथवा क्यारियों में जलाएं और उसकी राख पर सब्जी उगाए, यह उनका आदेश था। इससे यह स्पष्ट होता है कि स्वराज्य का निर्माण करते समय वे छोटी-छोटी बातों की ओर कितना ध्यान देते थे। वे केवल योद्धा ही नहीं थे, अपितु एक नवीन, स्वतंत्र, नीतिवान और सुसंस्कृत समाज का निर्माण करने वाले शिल्पकार थे। उनकी महानता सर्वांगीण है। हमारे राष्ट्रीय आंदोलन में शिवाजी महाराज महान प्रेरणा स्थान थे, रहे हैं। महात्मा ज्योतिराव फुले ने समता के संघर्ष में पोवाड़ा द्वारा शिवाजी महाराज की महानता का बखान किया है। महात्मा ज्योतिराव फुले ने ईस्वी सन अठारह सौ उनहत्तर में छत्रपति शिवाजी महाराज पर एक पोवाड़ा रचा। उसका कुछ अंश इस प्रकार है। शिवाचा गजर जय नामाचा झेंडा रोविला, शिवाचा गजर जय नामाचा झेंडा रोविला, क्षेत्र्याचा मेळा मावळ्याचा शिकार खेळला, क्षेत्र्याचा मेळा मावळ्याचा शिकार खेळला, माते पायी ठेवी डोई गर्व नाही काडीचा, माते पायी ठेवी डोई गर्व नाही काडीचा, आशीर्वाद घेई आईचा, आशीर्वाद घेई आईचा, आला बला घेई आवडता होतो जिजीचा, आला बला घेई आवडता होतो जिजीचा, पवाडा गातो शिवाजीचा, पवाडा गातो शिवाजीचा, कुळवाडी भूषण, कुळवाडी भूषण पवाडा गातो भोसल्याचा, छत्रपती शिवाजीचा, छत्रपती शिवाजीचा। लोकमान्य तिलक ने शिव जयंती उत्सव के माध्यम से राष्ट्रीय जागृति की। लाला लाजपत राय ने शिवाजी महाराज की महत्ता पर एक पुस्तक लिखी है।
तमिल काव्य के पितामह सुब्रमण्यम भारती ने शिवाजी महाराज अपने सहयोगियों को संबोधित कर रहे हैं, इस प्रसंग की कल्पना कर काव्य रचना की है। विश्व कवि रविंद्रनाथ ठाकुर ने शिवाजी महाराज पर एक दीर्घ कविता लिखी है। वे शिवाजी महाराज द्वारा किए गए स्वराज्य साधना के प्रयासों की ओर महान लक्ष्य साधना के प्रयास के रूप में देखते हैं। सर जदुनाथ सरकार ने शिवाजी एंड हिज टाइम्स ग्रंथ में छत्रपति शिवाजी महाराज के कार्यों का गौरव किया है। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने शिवाजी महाराज के विषय में कहा है, शिवाजी महाराज केवल महाराष्ट्र के नहीं थे, अपितु वे संपूर्ण देश के थे। उन्हें अपने देश से बहुत प्रेम था और मानवीय सद्गुणों के वे जीवंत प्रतीक थे। भारत की सभी भाषाओं में शिवाजी महाराज से प्रेरणा और आदर्श ग्रहण करने वाला साहित्य लिखा गया है। शिवाजी महाराज के स्वराज्य कार्य की और स्वराज्य को सुराज्य में परिवर्तित करने की यह प्रेरणा भावी पीढ़ियों के लिए आदर्श बनी रहेगी। शिवाजी महाराज महान राष्ट्रपुरुष थे। धन्यवाद।